कम्प्यूटर से तेज दिमाग, कीबोर्ट पर उंगलियों की स्पीड देख सब हैरान हो जाते हैं शिव इश्लोक और रामायड मुहजवानी आद है आप सोच रहे होंगे कि आखिर हम बात किसकी कर रहे हैं तो आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं पियमोदी के संसदिय चेत्र, वारानसी के मनुवा डी चेत्र के मढ़ोली की निवासी और कच्छा एक में पढ़ने वाली आर्या प्रकाश स्विवास्तोगी जिनकी उम्र है महज साड़े छे साल लेकिन ग्यान का भंडार ऐसा कि बड़े-बड़े उनकी प्रतिफा देख हैरत में पढ़ जाते हैं काशी वगंगा की संस्कृति और इतिहास के लावा ऐसी धेरो जानकारियां हैं जो आर्या को कंठस्त हैं वारानसी के 21 पुरातन नाम वा इसकदर गिंती हैं जिसके बारे में कम ही लोग जानते होंगे माच चंद सेकेंड में काशी के 84 घाटों के नाम गिनाना होया देश के राज्यों और तमाम धर्म डंतों के संस्कृत के श्लोक ये सब नन्ही सी आर्या इमला की तरह बोल देती हैं स्वामी वेकानंद रानी लक्ष्मी बाई चित्रगुप्त सहित महान विभूतियों के बारे में भी उनको अच्छा ग्यान है आर्या काशी के इतिहास के बारे में पूरी जानकारी रखती हैं इसने वारांसी के लोग इन्हें गूगल गर्ड के नाम से जानते हैं पुत्र हैं जैसे धरम, भरम, मित्यू और भरत सर्वविल्थ हैं लेकिन भगवान चित्चित्रकुप्चिकर जनम की कहानी कुछ भेन हैं वेदों के नुसार कायस या धरम राश्री चित्रकुप्त महाराची की धन्यवाद गंगा भारत के सबसे महत्पू नदी है जो गंगो उत्रहिम्नत उत्रा कंसे उपन हो कोई मिलाकर 2525 किनो मीटर की दूरी तैक करती हुई बंगाल की खारी के सुर्व मंदद विशार भूबा को चीस्ती है गंगा ये दिश्व में फ्रमाइट होती है जिस मुखारत के अलावा नेपाल और बांगर ने ही शामिल है आर्या की मा लक्षमी से वास्ता बताती हैं कि आर्या बच्पन से ही किताबों के करीब रही है वे बताती हैं कि जब भी वे अपनी बड़ी बेटी को पढ़ाया करती थी उसी समय आर्या महज 3 साल की थी तबी से खिलोनों के बजाए किताबों से दिल्चस्प भी जादा लेती थी संस्क्रित के कठे निश्लोकों को वे छोटी उम्र में कंठस्त कर लेती थी यही नहीं आर्या को पूरी रामाड भी याद है आर्या के पास ग्यान के साथ ही संगीत साधना सिध्धी भी है वो ढोलक, मंजीरा, म्यूजिकल कीबोर्ड के लावा कई संगीत के उपकरण भी बजाती है संगीत के लावा आर्या निर्थ विद्या में भी निपूर्ण है आपको बता दें कि पूरे दिन भर में वो इस साथ घंटे पढ़ाई करती हैं तो च्छै घंटे खेलती भी है एक्स्ट्र एक्टिविटी में स्विमिंग कराटे करने की वज़े से आर्या का ब्रेन एक्टिवेट रहता है पढ़ाई करने के दौरान वो भी किताब के बजाए खेल-खेल में पढ़ाई करती हैं इसके साथ आरे IPS अधिकारी बन कर देश की सेवा करना चाहती है